जय हिंद। इस वीडियो में साथ हम लोग बात करेंगे Brightcom group share के बारे में। हम लोग जानते हैं कि Brightcom ग्रुप जो कंपनी है इसको शॉर्ट में बीसीजी के नाम से जाना जाता है। यह कंपनी डिजिटल मार्केटिंग की सुविधा प्रोवाइड करती है। देखें तो ऑल ओवर वर्ल्ड, हालांकि पूरे वर्ल्ड में जितने भी कंट्रीज हैं सभी कंट्री में नहीं, लेकिन मैक्सिमम कंट्रीज में यह कंपनी अपनी सेवाएं देती हैं। और डिजिटल मार्केटिंग के अलावा आप देखेंगे तो सॉफ्टवेयर सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है तथा इन दिनों यह फ्यूचर टेक्नोलॉजीज़ पर भी काम कर रही है कि आने वाले समय में कौन कौन से टेक्नोलॉजी इस दुनिया के लिए, मानव सभ्यता के लिए उपयोगी हो सकते हैं, उस पर यह कंपनी काम करते हुए दिख रही है। अब बात करें अगर इसके मार्केट कैप की, वर्तमान में इस कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो क्या चल रहा है, तो आप देखेंगे सात हज़ार दो सौ पैंसठ करोड़ रुपया इस कंपनी का वर्तमान का वैल्यूएशन है। हालांकि यह कम होने के बाद इतना हो गया है। आपको पता है कि किसी भी कंपनी का जो मार्केट कैप होता है वो समय, समय दर समय ज़्यादा या कम होते रहता है। ये डिपेंड करता है शेयर प्राइस के हिसाब से। शेयर प्राइस किसी भी कंपनी का जितना अधिक होता है, कंपनी का मार्केट कैप उतना ही अधिक होता है। अगर शेयर प्राइस की बात करें तो यह आज ओपन हुआ था चौंतीस रुपये पैंतालीस पैसा पर और इसने दिन भर में छत्तीस रुपये पचास पैसा का हाई भी बनाया। लेकिन जब मैं यह वीडियो बना रहा हूं तब इस कंपनी का शेयर प्राइस अभी आ गया है पैंतीस रुपये पचासी पैसा। हालांकि आज के दिन इसमें थोड़ी सी तेज़ी देखने को मिल रही है। ये तेज़ी इसमें क्यों देखने को मिल रही है इसके बारे में आगे बात करेंगे। कुछ अपडेट निकल कर सामने आए हैं जिसकी वजह से तेज़ी, हालांकि Brightcom ग्रुप में समय समय पर तेज़ी देखने को मिलते रहती है, लेकिन सवाल है कि तेज़ी अस्थायी नहीं रहता है, तो इसके पीछे भी हम लोग बात करेंगे। फिलहाल ये समझिए कि अगर आप देखें सात अप्रैल के दिन से, अब ग्राफ में देखिए सात अप्रैल के दिन से इस कंपनी का शेयर प्राइस कंटिन्यूअस डाउन जा रहा है। हालांकि इसको कंटिन्यूअस डाउन नहीं कहेंगे क्योंकि आप बीच बीच में देखेंगे थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग भी हुआ है, जहां जहां कंपनी का शेयर प्राइस थोड़ा चढ़ा है, जिन लोगों ने निचले लेवल पर बाई किया था या जो लोग ऊपरी लेवल पर बाई करके भी फंसे हुए थे वो लोग यहाँ यहाँ पर निकलना चाहे हैं। लेकिन अगर ओवरऑल देखें तो सात अप्रैल के बाद से इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है कंटिन्यूअस डाउन ट्रेंड में रहा है। अब बात करें ये अगर नीचे जाता है तो कहाँ तक नीचे जा सकता है, तो देखिए साथियों जो सबसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल इसका निकल कर सामने आ रहा है वो बीस रुपये के आसपास आ रहा है। इस कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम बीस रुपये तक जा सकता है अगर डाउन ट्रेंड में फिर से जाता है तब, और उसके बाद वहाँ से इसको बाउंस बैक होने की संभावना है। तो अगर आप निकलना चाहते हैं, ये अभी चूँकि शेयर प्राइस में तेज़ी देखने को मिल रही है तो ज़्यादा देरी करने की ज़रूरत नहीं है। अ, मेरा मानना है कि बहुत से लोग काफ़ी ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए हैं, तो जो लोग काफ़ी ऊपरी लेवल पर बाई करके फंसे हुए हैं उन्हें बेशक थोड़ा समय देना चाहिए, लेकिन जो लोग हाल फिलहाल के इस लेवल के आसपास बाई करके फंसे हुए हैं उन्हें यहाँ पर इससे पहले कि शेयर प्राइस और नीचे जाए उन्हें सही समय देखकर निकल जाना चाहिए। शेयर में तेज़ी आने की संभावना कब से है, अगर इसके बारे में बात करें तो देखिए अभी ये जो वर्तमान में तेज़ी देखने को मिल रहा है, ऐसा नहीं है कि यह चालीस पचास रुपये तक आपको जाते हुए दिख सकता है, क्योंकि आप पीछे भी यहाँ पर आपने देखा कैसे शेयर प्राइस थोड़ा बहुत नीचे जाने के बाद ऊपर चढ़ा है, लेकिन बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं चढ़ा है। इसलिए अभी वर्तमान में जो इसमें तेज़ी देखने को मिल रही है उसके बदौलत आप ये मत समझिए कि इस कंपनी का वर्तमान का शेयर प्राइस जो अभी पैंतीस रुपये के आसपास है आपको चालीस रुपये तक जाते हुए दिख सकता है, लेकिन पचास साठ रुपये तक जाते हुए देखने को थोड़ा मुश्किल है।
इसलिए आपको सावधानी बरतने की भी ज़रूरत है। देखिए दोस्तों, नया अपडेट ये है कि इस कंपनी के कंपनी में एक पोस्ट होता है सीएफओ, सीएफओ यानी कि चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर का। तो इस कंपनी में यह पोस्ट काफ़ी दिनों से वैकेंट था, यानी कि खाली था, लेकिन कल छब्बीस जून को कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है। इस मीटिंग में कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने राजू लक्ष्मी नारायण नाम के व्यक्ति को सीएफओ के पोस्ट पर नियुक्त किया है। ये काफ़ी नेसेसरी पोस्ट होता है किसी भी कंपनी में। हालांकि इस पोस्ट को काफ़ी समय तक वैकेंट नहीं रखा जाना चाहिए था, लेकिन इस कंपनी में यह पोस्ट काफ़ी समय से वैकेंट था। हालांकि अब कंपनी के डायरेक्टर्स ने कल के मीटिंग में ये जो व्यक्ति हैं राजू लक्ष्मी नारायण, इनको चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर के पोस्ट पर नियुक्त किया है और ये काफ़ी अनुभवी व्यक्ति हैं, उनचास साल इनको हो गए हैं कंपनी में काम करते हुए। हालांकि अलग अलग कंपनियों में इन्होंने काम किया है, लेकिन अभी जब ये इस कंपनी में आए हैं और खासकर इस पोस्ट पर, तो अब उम्मीद है कंपनी के कंपनी के बेहतरी के लिए बहुत अच्छा काम करेंगे। और इससे कहीं ना कहीं ये फैक्टर भी कारक है कि चूँकि शेयर प्राइस में तेज़ी देखने को मिली है और आगे भी अगर ये अच्छे काम करते हैं तो शेयर प्राइस में अच्छी तेज़ी आने की संभावना है। उम्मीद करता हूँ ये अपडेट आपको पसंद आया होगा, जानकारी अच्छी लगी होगी। मन में कोई भी सवाल है, कोई शंका है, डाउट है तो उस comment में जरूर पूछें, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।